Good morning. Continuing the uh, topic that I took up for my previous lecture, I am elaborating the idea of exploratory research. पिछले व्याख्यान के विषय को ही आगे बढ़ाते हुए मैं पुनः खोजी अनुसंधान या खोजी शोध, जिसे अंग्रेजी में एक्सप्लोरेटरी रिसर्च कहते हैं, उस पर बात करूँगा। अभी तक हम ये जान चुके हैं कि एक्सप्लोरेटरी रिसर्च एक विशेष प्रकार की शोध पद्धति होती है, एक विशेष प्रकार का शोध होता है और विशेष करके ऐसी घटनाओं के बारे में ये शोध पद्धति उपयोगी होती है जिनके बारे में या तो कोई पूर्व जानकारी है नहीं और या जो घटना है वो बिल्कुल प्रारंभिक अवस्था में है और जिसका जानना, जिसको समझना, जिसके अंदर तक जाना, जिसके कारणों को ज्ञात करना, जिसके परिणामों को ज्ञात करना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। लेकिन यहाँ हम स्पष्ट कर दें कि इस अनुसंधान के अंतर्गत कुछ खास बातें हैं जो अन्य अनुसंधानों से बिल्कुल भिन्न हैं, तो एक एक करके हम उस पर बात करेंगे। First, exploratory research is the process of investigating a problem that has not been studied or thoroughly investigated in the past. The first thing that we should keep in our mind that exploratory research is a type of research, or we can say it is a process of investigation of a problem, but the problem should not have been studied earlier. It should not have been studied thoroughly in the past. So it must be quite new and the researcher must be unfamiliar with it. So ये अनुसंधान की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत एक ऐसी समस्या या घटना की खोज की जाती है जिसे या तो पहले से अध्ययन नहीं किया गया है या भूतकाल में जिसे पूरी तरह से इसका अध्ययन नहीं किया गया है, अर्थात जिसका अध्ययन बाकी है। और जो चीज अभी बाकी है अध्ययन के लिए, उन अध्ययनों, उन चीजों की इसमें खोज की जाती है। Also referred to as interpretative research. This research, that is exploratory research, is also called interpretative research. It simply means that, uh, in exploratory research, interpretation, adequate interpretation of the problem is made.
और grounded theory approach. It is also called a ground theory approach. The reason is simple. This research type is applied or is adopted only for those problems, for the understanding, for the study of those problems that are at the initial level, that are at the beginning level. तो इसे हम ग्राउंडेड थ्योरी अप्रोच भी कहते हैं। इसको हम इंटरप्रिटेटिव अर्थात समीक्षात्मक शोध और अनुसंधान भी कहते हैं। और विशेष बात यह है इसके बारे में कि the outcomes of exploratory research provide answers to questions like what, how and why, कि इसके माध्यम से जो उत्तर प्राप्त होते हैं वो उत्तर होते हैं उन प्रश्नों के बारे में जो प्रश्न क्या, कैसे और क्यों से संबंधित होते हैं। Exploratory type of research is usually conducted to have a better understanding of the existing problem. प्रश्न ये उठता है कि आखिर हम इसके, इसे क्यों करते हैं, इसका क्या विशिष्ट उद्देश्य है। तो जो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च है, खोजी अनुसंधान है, खोजपूर्ण अनुसंधान है, कुछ भी नाम दें इसको, ये प्रायः, अ, जो समस्या पहले से है और उसको अच्छे से समझने के लिए किया जाता है, but usually does not lead to a conclusive result. लेकिन खास बात यह है कि इससे ये, ये जो अनुसंधान है वो परिणाम नहीं देता, केवल अनुसंधानकर्ता को ज़्यादा से ज़्यादा गहराई में जाने के लिए ये प्रेरित करता है। Researchers use exploratory research while trying to gain familiarity with an existing phenomenon and acquire new insight into it to form a more precise problem. अनुसंधानकर्ता एक्सप्लोरेटरी रिसर्च का प्रयोग उस समय करते हैं जब वो किसी भी उपलब्ध समस्या के बारे में जानकारी हासिल करना चाह रहे होते हैं। घटनाएँ, समस्याएँ होती रहती हैं, हमारे आसपास न जाने कितनी घटनाएँ हैं। तो जब एक अनुसंधानकर्ता किसी भी घटना के बारे में फैमिलियरिटी गेन करना चाहता है, उस घटना से परिचित होना चाहता है और घटना के बारे में नई अंतर्दृष्टि प्राप्त करना चाहता है, तो जिससे कि घटना को संक्षेप में समझा जा सके, तो इसके लिए एक्सप्लोरेटरी रिसर्च का आयोजन किया जाता है, ये की जाती है। Now I am coming over to the characteristic features of exploratory research. इसके क्या-क्या विशेषताएँ हैं, हम उन विशेषताओं की बात करेंगे जिनका संबंध एक्सप्लोरेटरी रिसर्च से है। सबसे पहली विशेषता तो ये है इसकी कि exploratory research is inexpensive, highly interactive and open ended in nature. ये ज़्यादा महँगी शोध पद्धति नहीं है, इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आता और इसमें इंटरेक्शन का, अंतःक्रिया करने का अनुसंधानकर्ता के पास पर्याप्त अवसर होता है। तो ये अंतःक्रियात्मक अनुसंधान है और साथ ही ये ओपन एंडेड है। ओपन एंडेड से तात्पर्य है कि किसी भी तरह का प्रश्न, किसी भी तरह की जानकारी इस तरह के अनुसंधान से की जा सकती है घटना के बारे में। There is usually no prior relevant information available from past researchers. Exploratory research विशेष करके उन घटनाओं को समझने, उन घटनाओं के अध्ययन के लिए की जाती है जिनके बारे में पिछले रिसर्चर्स के द्वारा किसी प्रकार की सूचना उपलब्ध नहीं करी गई है, अर्थात जिसके बारे में कोई भी सूचना पहले से नहीं है। It has no predefined structure. जैसे मैंने कल भी कहा था आपसे कि इसका कोई, ये एक अनस्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड रिसर्च है, असंरचित शोध है, ये शोध पद्धति है, क्योंकि इसमें पहले से किसी भी प्रकार की कोई कल्पना नहीं की जाती, किसी प्रकार की कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया जाता, बल्कि अनुसंधानकर्ता की जो इंसाइट है, अंतः दृष्टि है, वो अंतर्दृष्टि उसको किस दिशा में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है, ये चीज इसमें ज्यादा महत्वपूर्ण है। Next characteristic feature of exploratory research is that it answers questions like how and why. ये जो शोध है, शोध पद्धति है, इसके माध्यम से कैसे और क्यों जैसे प्रश्नों के उत्तर प्राप्त होते हैं, एडिंग the researcher, और इस प्रकार से ये शोध पद्धति अनुसंधानकर्ता की मदद करती है to acquire more information about the research, शोध के बारे में, समस्या के बारे में ज्यादा से ज्यादा सूचनाएँ प्राप्त करने में। The absence of relevant information from past research means the researcher will spend a lot of time studying materials in detail. सीधा सा तात्पर्य है कि जब अनुसंधानकर्ता के पास में किसी भी घटना के बारे में या उसके द्वारा अध्ययन की जाने वाली घटना के बारे में पूर्व में कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं है, पूर्व में कोई शोध नहीं किया गया है या पर्याप्त जानकारी उपलब्ध नहीं है, तो इसका सीधा सा जो प्रभाव पड़ता है वो अनुसंधानकर्ता के ऊपर पड़ता है, क्योंकि इस स्थिति में उसे बहुत सारा समय डिटेल में घटना को समझने के लिए बहुत सारा समय अनुसंधान को देना पड़ता है। Therefore spending so much time conducting exploratory research और इसका सीधा सा मतलब है कि अगर एक अनुसंधानकर्ता किसी घटना को समझने के लिए बहुत अधिक समय देने को तैयार है या दे रहा है तो निश्चित रूप से वो अनुसंधानकर्ता एक्सप्लोर एक्सप्लोरेटरी रिसर्च की सहायता से आगे बढ़ रहा है और उसका उद्देश्य घटना के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियाँ प्राप्त करना। अगली जो इसकी विशेषता है वो ये कि पहली बात तो ये कि there is no standard for carrying out exploratory research कोई भी मापक नहीं है। It is usually flexible and scattered और इस प्रकार क्योंकि मापक नहीं स्टैंडर्ड नहीं है, बिल्कुल अनस्ट्रक्चर्ड है तो उस स्थिति में ये जो शोध है, खोजी अनुसंधान, ये पूरी तरह से फ्लेक्सिबल है, लचीला होता है और इसमें ये स्कैटर्ड भी है, अर्थात किसी भी चीज़ का किसी भी लेवल पर अनुसंधानकर्ता अध्ययन कर सकता है। There must be a few theories which can verify the outcome लेकिन ये ज़रूर है कि ये जो शोध है कुछ सिद्धांतों पर आधारित होता है, सिद्धांत, ऐसे सिद्धांत जो अनुसंधानकर्ता द्वारा निकाले गए परिणामों का समर्थन करते हों और उसे मेल मेल खाते हों। Researchers can not form a conclusion based on exploratory research जैसे मैंने आपसे पहले भी कहा कि जो खोजी अनुसंधान है एक्सप्लोरेटरी रिसर्च है, इसके द्वारा निष्कर्ष नहीं निकाले जा सकते। अनुसंधानकर्ता की अंतःदृष्टि घटना की गहराई में, गहराई के किसी भी लेवल तक उसे जाने के लिए प्रेरित कर सकती है, लेकिन इसके बावजूद भी ये अनुसंधान या ये अनुसंधान शोध पद्धति परिणाम निकालने में उसकी मदद नहीं करती। The research problem must be important and valuable लेकिन ये ध्यान रहे कि यदि खोजी अनुसंधान को अपनाया जा रहा है अध्ययन के लिए तो जो रिसर्च प्रॉब्लम है, जो शोध की समस्या है, जिसे चुना गया है, वो प्रॉब्लम जो है, वो समस्या, वो घटना इंपॉर्टेंट होनी चाहिए वैल्यूएबल होनी चाहिए। तभी ये शोध अपने आप में लाभकारी सिद्ध होती है और exploratory research mostly deals with qualitative data ये भी ध्यान रखें कि अधिकांशतः जो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च है, उसके, उसका संबंध क्वालिटेटिव डाटा अर्थात गुणात्मक तथ्यों से होता है। तो आ, कल के विषय को ही आगे बढ़ाते हुए मैंने एक्सप्लोरेटरी रिसर्च को और गहराई से समझाने का प्रयास किया, इसके उन कुछ पहलुओं को सम्मिलित किया जिनको मैंने कल पिछले व्याख्यान में सम्मिलित नहीं किया था। Thank you.